हमारा pH scale.
Plus u equal to 180 degree, correct है।
Okay, pH scale, देखिए इधर pH scale क्या होती है।
इससे u की वैल्यू आ गई 180 डिग्री। हाँ ठीक है।
इसको समझने से पहले एक काम हम करते हैं।
लीनियर पेयर नहीं, स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन से किया तुमने, ये तुमने स्ट्रेट लाइन से किया है, लीनियर पेयर नहीं, ये स्ट्रेट लाइन है,
देखिए वाटर हम लेते हैं। ओके, पहले देखिए नाम इसका pH क्यों पड़ा होगा pH scale का। P means होता है
तुम्हारा स्ट्रेट लाइन है।
potence, potence means power.
नहीं पता linear pair क्या होते हैं?
Okay, power किसका पावर?
जब एक ही लाइन पर
हाइड्रोजन आयन के कॉन्सेंट्रेशन का power. Okay, P means power, H means hydrogen ions.
equally divide हो रही है, ये एक angle है और दूसरा एंगल ये
तो हाइड्रोजन आयन के कॉन्सेंट्रेशन का पावर कितना है, ज्यादा है या कम है?
और ये वाला एंगल वाई,
अच्छा, इसमें एक काम और कर लेते हैं। सबसे पहले हम इसको समझने से पहले
ये तुम्हारा स्ट्रेट लाइन एंगल है। जब तुम तीन एंगल्स ऐड करोगे तो स्ट्रेट लाइन होगा, जब तुम दो एंगल्स स्ट्रेट लाइन पर ऐड करोगे तो वो लीनियर पेयर, दो एंगल्स ऐड करोगे तो लीनियर पेयर, तीन एंगल्स या दो से ज्यादा एंगल्स स्ट्रेट लाइन पर ऐड करोगे तो वो स्ट्रेट लाइन।
मान लीजिए आपके पास प्योर वाटर है। ओके, तो प्योर वाटर में क्या होता है कि ये प्योर वाटर है आपके पास, प्योर वाटर में आपके पास H plus ions का जो कॉन्सेंट्रेशन होता है वो OH माइनस आयन के कॉन्सेंट्रेशन के इक्वल होता है।
समझ में आया? जल्दी जल्दी करो।
सुनिए,
हो गया, नेक्स्ट चैप्टर।
क्या प्योर वाटर में H plus ion और OH माइनस आयन नहीं होते हैं? तो आंसर है होते हैं। ठीक है, तो प्योर वाटर में आपके पास H plus ion और OH माइनस आयन होते हैं, बट उनका कॉन्सेंट्रेशन क्या होता है?
देखो इधर ध्यान ध्यान से देखो,
इक्वल। तो जितने H plus ion होते होंगे उतने ही OH minus ion होते होंगे, इसलिए जो सॉल्यूशन है मतलब प्योर वाटर जो है वो कैसा है?
Z तो ये 90 और y
न्यूट्रल है। okay, और देखिए कॉन्सेंट्रेशन को हम केमिस्ट्री में कैसे लिखते हैं।
सबके
आप पूरा ऐसे कॉन्सेंट्रेशन अगर नहीं लिखना चाहते हैं इंग्लिश में तो एक स्क्वायर ब्रैकेट इधर लगाओ और एक स्क्वायर ब्रैकेट इधर लगाओ और ऐसे करके H plus लिख दोगे तो इसको क्या पढ़ा जाएगा? Concentration of H plus ion. और इसी तरीके से concentration of OH minus ion means hydroxide ion. ठीक है ना। तो प्योर वाटर में क्या होता है? H plus ion का कॉन्सेंट्रेशन OH माइनस आयन के कॉन्सेंट्रेशन के इक्वल होता है प्योर वाटर में। ओके, अब एक काम करिए, ध्यान से सुनिए। आप इस प्योर वाटर में अगर हम थोड़ा सा एसिड ऐड करें, ठीक है, क्या ऐड किया मैंने? एसिड। आपने इसमें थोड़ा सा HCl add किया तो HCl क्या देगा? H plus ion. तो आपका वाटर अब कैसे नेचर को हो जाएगा? एसिडिक। क्यों? क्योंकि अब आप बोलोगे कि HCl के मिलाने से H plus ion का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो OH माइनस आयन के कॉन्सेंट्रेशन से ज्यादा हो गया, ग्रेटर हो गया। पहले क्या थे दोनों? सेम। कोई दिक्कत है? अब देखिए एक बात आपको यहाँ पे ध्यान देनी है कि जब आपने इसमें HCl थोड़ा सा मिलाया, क्या OH माइनस आयन इसमें नहीं है? होंगे, but you can say that कि H plus ion का कॉन्सेंट्रेशन OH माइनस आयन से ज्यादा है।
ज़्यादा
अब दूसरा काम करिए, अब आप इसमें HCl ना डालकर आप इसमें सोडियम हाइड्रोक्साइड मिलाइए थोड़ा सा, ठीक। तो NaOH क्या देगा इसको? OH माइनस आयन। तब आप क्या बोलोगे कि OH माइनस आयन का जो कॉन्सेंट्रेशन है it is greater than H plus ion concentration. तब आप बोलोगे कि यस, तब आप बोलोगे कि सॉल्यूशन कैसा बन गया है? बेसिक। तो मुझे बताइए क्या उस सॉल्यूशन में H plus ion available नहीं है? है, लेकिन कम है। Concentration of OH minus ion is greater than concentration of H plus ion।
H plus ion.
ठीक है, कोई डाउट है? ठीक, तो आपको एक बात पता चल गई क्या कि कोई भी सॉल्यूशन आपको मिलेगा उस सॉल्यूशन में कौन कॉमन होता है? H plus ion. देख रहे हो आप कौन कॉमन होता है? H plus ion. देखिए ध्यान दीजिए, H plus ion आपको मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि कोई भी सॉल्यूशन आपने बनाया वो बनाया किसमें? वाटर में। और वाटर किसमें आयनाइज होता है? H plus और OH माइनस आयन में। ये आपको ध्यान रखना है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट, कि वाटर के साथ ही तो आप सॉल्यूशन बनाते हो एसिडिक या बेसिक, तो वाटर में क्या होता है? H plus ion. इसलिए आपको ध्यान किस पे देना है? सिर्फ H plus ion. मतलब चाहे आपका सॉल्यूशन एसिडिक हो चाहे आपका सॉल्यूशन बेसिक हो,
जो करेगा वही समझाएगा। तुम्हारी कॉपी
आपको H plus ion उसमें मिलेगा। हाँ, वो अलग बात है कि ज्यादा मिले या कम। ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन है तो सॉल्यूशन एसिडिक होगा, अगर H plus ion का कॉन्सेंट्रेशन कम है तो सॉल्यूशन बेसिक होगा। ये बात आपको समझ में आ गई? ठीक है, तो यही देखते हुए सोरेनसन, ठीक है, सोरेनसन नाम के साइंटिस्ट थे, इन्होंने 1909 में एक स्केल बनाया। ठीक, ये स्केल कैसा होता था तो सुनिए, ये स्केल आप भी बना सकते हैं। देखिए मैंने व्हाइट बोर्ड पे बनाया हुआ है।
भी कर सकते हो, मतलब
ठीक, ये स्केल किस पे बेस्ड है? तो आंसर है ये स्केल नंबर्स पे बेस्ड होती है बस। और नंबर कहां से कहां तक लिखे होते हैं? 0 से लेके 14 तक। ठीक है, ओके। अब pH क्या बताता है? पावर ऑफ हाइड्रोजन आयन का कॉन्सेंट्रेशन का पावर बताता है। ठीक, तो देखिए इसमें आप एक चीज ध्यान दीजिएगा। देखिए वैसे तो हम लोग इसको लॉग से मेजर करेंगे, लॉग लगाकर एक फॉर्मूला होता है इसका, बट इस साल हम इसे नहीं करेंगे, ये आप नेक्स्ट ईयर में करोगे भी, फॉर्मुलेशन इसका हमें नहीं करना है, लेकिन आपको मीनिंग पता होना चाहिए। देखिए pH एक तरीके का नंबर होता है जो कि किससे किसके बीच में आ सकता है? 0 से 14 के बीच में आ सकता है। ठीक है ना। pH is inversely proportional to the concentration of H plus minus।
फिर से ध्यान दें, ये जो नंबर आता होगा pH, जो कि किसको बताता है, power of hydrogen ion concentration, ठीक। It is inversely proportional to the concentration of hydrogen ion। मतलब ये तो आपको पढ़ना आता है, अगर H plus ion concentration ज्यादा होगा, अगर ज्यादा होगा तो pH वाला जो नंबर आएगा वो कैसा आना चाहिए, कम। पता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल इनवर्सली प्रोपोर्शनल? हाँ, अगर ऐसा 1 अपॉन में लिखा है तो ये अगर बढ़ेगा तो ये क्या होगा, घटेगा। और अगर H plus ion का कॉन्सेंट्रेशन कम होगा तो pH का वैल्यू ज्यादा आएगा, ठीक है। ध्यान, ये बात आपको पता है। अब मुझे बताइए, यही वाला पॉइंट मैंने यहां नोट किया है, pH of a solution is inversely proportional to the concentration of hydrogen ion in it. Okay, देखिए जो pH is inversely proportional to the concentration of hydrogen ion जो आपको ऐसा बोला जा रहा है, तो मुझे ध्यान से बताइए, अगर H plus ion का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है तो pH का वैल्यू कैसा आएगा, कम। इसका मतलब स्केल पे आप ये बोल सकते हैं कि जो कम वाली वैल्यू किसको बताती होंगी, स्ट्रॉन्ग एसिड्स। समझ में आया? इसका मतलब अगर किसी का pH 0 आ रहा है तो सबसे अच्छा क्या है, एसिड है। कोई दिक्कत है? तभी देखिए मैंने एरो लगाया है इंक्रीजिंग एसिडिक, NAT लिखा है, बस मेरे पास जगह नहीं है, तो इंक्रीजिंग एसिडिक नेचर, ठीक। अब सुनिए, इधर ध्यान दें थोड़ा सा। H plus ion का कॉन्सेंट्रेशन क्या आ रहा है, अगर कम, अगर H plus ion का कॉन्सेंट्रेशन कम आ रहा है, इसका मतलब pH का वैल्यू कैसा आएगा, ज्यादा आएगा। तो H plus ion का कॉन्सेंट्रेशन कम है का क्या मतलब है कि उसमें OH माइनस आयन का कॉन्सेंट्रेशन क्या है, ज्यादा। इसका मतलब कि अगर pH ज्यादा आ रहा होगा तो वो सॉल्यूशन कैसा होगा, बेसिक। समझ में आया? वो एसिडिक नहीं होगा। तो इसका मतलब अगर pH का वैल्यू बहुत बढ़िया मिल रहा हो, जैसे कि pH कितना मिल रहा है अगर 14, अभी तो बस मैं समझाना स्टार्ट किया, पूरा इसको देखेंगे। pH का वैल्यू अगर 14 आ रहा है, आपको कहीं लिखा है, इसका मतलब क्या है, वो स्ट्रॉन्ग बेस। तो ये देखिए यहां मैंने ऐसे एरो लगाया है, और एरो कहां से लगा रहा हूं मैं, 7 को मैंने बीच में रखा है, वो ध्यान रखिएगा, अभी देखेंगे क्लास 11 में, हालांकि डिटेल में बताया जाएगा, अभी जितना सिलेबस में वो हम कर रहे हैं। ओके, तो यहां से मैंने लिखा है इंक्रीजिंग बेसिक नेचर, ठीक। इंक्रीजिंग बेसिक नेचर का मतलब है इंक्रीजिंग OH माइनस कॉन्सेंट्रेशन का मतलब है डिक्रीजिंग H plus concentration. कोई दिक्कत है? इधर जाके अगर एसिडिक नेचर बढ़ रहा है तो किसका कॉन्सेंट्रेशन बढ़ रहा होगा, H plus का, तो इंक्रीजिंग H plus concentration, उसी का just opposite decreasing OH minus concentration, ठीक। अब सुनो, ये 7 क्या है, तो आंसर है कि वाटर जो न्यूट्रल होता है, ठीक है, जो भी सॉल्यूशंस न्यूट्रल होते होंगे, जैसे कि प्योर वाटर, ठीक, तो प्योर वाटर का pH कितना होता है? 7। तो किसी भी चीज का pH अगर आपको 7 दिखाई पड़ेगा तो वो न्यूट्रल होता है। उसका बेस्ट एग्जांपल क्या है? वाटर। इसलिए यहां पे 7 पे आप नोट कर सकते हैं ऊपर neutral. Okay, neutral means what?
Sir ना कम ना ज़्यादा।
Concentration of H plus ion is equals to concentration of OH minus। और किसका pH 7 होता है? तो आंसर है प्योर वाटर का pH 7 होता है। ये आपको ध्यान रखना है। ओके, अच्छा, अब इसके बाद
बस x का वैल्यू निकालना था।
आपसे अगर पूछा जाए कि what do you mean by pH scale, तो यहां पे मैंने डेफिनेशन लिखी है, the strength of an acid और base is measured on a scale. और ये स्केल किस पे बेस्ड होती है? नंबर्स पे। तो वही लिखा है मैंने, measured on a scale of numbers, of numbers. यहाँ पे कुछ नंबर्स लिए जाते हैं, it's called the pH scale and the pH scale have values from 0 to 14। Okay, अब सुनिए, इसमें कुछ पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए। Number 1 point, neutral substances have a pH value of exactly 7। ठीक है, ये नोट कर लिया है। इसमें कुछ देखिए आपको पॉइंट्स पता होने चाहिए, उसको हम लोग नोट कर लेते हैं।
नेक्स्ट चैप्टर ओपन करो, पहले कॉपी से रिवाइज करो, अब नेक्स्ट करो।
पॉइंट नंबर 1, जो न्यूट्रल सब्सटेंस होते होंगे
एक्स फाइंड करना था इस क्वेश्चन में, ठीक है।
उनका pH कितना होता होगा?
हमें पता है, क्या पता है कि COF is vertically opposite
7। ओके, अब मुझे बताइए कि किसी सॉल्यूशन का क्वेश्चन सुनिए, किसी सॉल्यूशन का pH 7 है, ठीक है, रेड लिटमस पेपर ले जाने पर क्या होगा?
No change.
No change. और ब्लू लिटमस पेपर ले जाने पर नो चेंज, क्योंकि सॉल्यूशन न्यूट्रल है। आगे क्वेश्चन सुनिए, मिथाइल ऑरेंज ले जाने पर क्या होगा और फिनोफ्थलीन ले जाने पर क्या होगा, जिसका pH 7 है उसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। पॉइंट नंबर 2 सुनिए, जो कि आपको पहले भी पता है, जिसका pH 7 से क्या होता है? लेस, वो क्या होते हैं? एसिडिक। ओके, तो number 2, pH is less than 7, तो सॉल्यूशन कैसा होगा? एसिडिक। इसमें भी आपको दो बातें पढ़नी है, स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड। सुनिए, जिनकी वैल्यूज आती होंगी 0 1 2 3, ऐसे सॉल्यूशंस जिनका pH आता होगा 0 1 2 3, they are strong acids. Okay, 0 1 2 3 को हम लोग ने क्या कंसीडर किया? Strong acids. 0 1 2 3
diagram
strong acids,
और सोल्यूशन आता है।
और 4 5 6 कौन होते होंगे? 4 5 6 कौन होते होंगे? Weak acids. हाँ भाई, ये स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड क्या होते थे?
सर जिसमें H plus ion का कंसंट्रेशन The concentration of
No, ये तो डेफिनेशन नहीं था, गलत बता रहे हैं आप।
sir, on adding these acids, they dissociate more hydrogen.
Yes, by adding these acids to water, if they dissociate या ionize in a very good manner, then they are called strong acids. If they are not ionized in a good manner, then they are called weak acids. ये डेफिनेशन था और मैंने आपको डिफरेंस भी बताया था कि कंसंट्रेशन और स्ट्रॉन्ग एसिड होना क्या है, अलग अलग बातें हैं। स्ट्रॉन्ग एसिड्स को किससे मेजर करते हैं? डिग्री ऑफ डिसोसिएशन से। एक नंबर से मेजर करते हैं कितना अच्छा वो आयनाइज हो गया है। अगर आपने 100 ग्राम डाला है तो उसमें से 99 ग्राम या 95 ग्राम अगर डिसोसिएट हो गया है तो that is strong acids. बहरहाल वो हम डिस्कस कर चुके तो उससे ज्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। ओके, now अब मुझे आप बताइए पीएच वैल्यू अगर कम आता है, पीएच वैल्यू अगर, तुरंत आप दिमाग लगा के सोचिएगा, क्योंकि अभी अभी रूल क्या पढ़ाया गया था कि pH is inversely proportional to the concentration of H+। ये पॉइंट आप याद रखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। पीएच अगर किसी का कम आ रहा है इसका मतलब ये क्या होगा, इसका मतलब सॉल्यूशन कैसा होगा, एसिड। पीएच अगर किसी का ज्यादा आ रहा है इसका मतलब ये क्या होगा, इसका मतलब H+ कम है का मतलब बेस। ठीक है, तो आपको याद रखना है lower the pH the stronger the acid. Okay, now बताइए कि एक सॉल्यूशन का पीएच 7 से कम आ रहा है, क्वेश्चन सुनिए, एक सॉल्यूशन का पीएच 7 से कम आ रहा है, what is the effect on blue litmus paper?
It turns red.
Yes, blue को रेड कर देगा। दूसरा क्वेश्चन सुनिए, एक सॉल्यूशन का पीएच वैल्यू 7 से कम आ रहा है, what is the effect on methyl orange indicator?
The methyl orange will turn red.
Yes, methyl orange acidic solution में कैसा हो जाता है, रेड। पॉइंट नंबर 3, जो कि आपको पता है कि अगर पीएच आपका कैसा आ रहा होगा, 7 से ज्यादा, तो सॉल्यूशन कैसा होगा, बेसिक। 7 से ज्यादा, ज्यादा आ रहा है का मतलब H plus कम का मतलब OH माइनस का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा as compare to H plus ion, तो that's why the solution is basic. Okay, तो आंसर क्या आएगा, सॉल्यूशन क्या आएगा आपका, बेसिक। ठीक है, बेसिक में भी दो कैटेगरी है आपके पास, एक तो क्या है स्ट्रॉन्ग बेसिस, जिसको आप क्या लिख सकते हैं, स्ट्रॉन्ग एल्कलीज। ओके, तो स्ट्रॉन्ग एल्कलीज कौन होते होंगे, तो सुनिए, स्ट्रॉन्ग में किसको किसको रखा गया है, 11, 12, 13, 14 जिनका वैल्यू आता होगा, they are considered as strong bases. 11, 12, 13, 14।
जब ये x इसके बराबर है, ठीक है, आपको क्या प्रूव करना है कि ये एक स्ट्रेट लाइन है, ठीक है, ये एक स्ट्रेट लाइन है, लाइन है।
Next, वीक बेसिस में किसको रखा गया होगा? 8, 9 एंड 10। जिनका pH 8, 9 and 10 आता होगा, they are considered as weak bases और weak
X equal to angle Y prove हो गया है यहाँ से।
Alkali.
alkalis.
अब देखिए straight line कैसे बनानी है।
Okay, now question सुनिए।
अगर हम क्या एज्यूम कर लें,
The solution has pH more than 7. What is the effect on red litmus paper?
ये मेरा एक linear pair है ये वाला, इस लाइन को अगर
Blue.
Turns to blue.
हम देखेंगे, इस लाइन देखिए आप, ये वाली
Next question, what is the effect? No, the pH of a solution is greater than 7. What is the effect on phenolphthalein indicator?
SOR को देखिए अगर
Pink.
Pink.
आप, तो ये ऐसे 180 डिग्री बनाएगी।
It will turn in pink. Very good. Basic solution में वो pink हो जाता है, ठीक है।
ठीक, स्ट्रेट line angle है, we know that कि एंगल SOR 180 डिग्री बनाएगी।
Now अब इसमें आपको एक चीज देखनी है ध्यान से, थोड़ा सा इसमें स्केल को देख लीजिए।
ठीक है, ये एक स्ट्रेट लाइन और POQ भी स्ट्रेट लाइन बनाएगी, ये भी इक्वल है।
मुझे बताइए 5 वाला भी क्या है? एसिडिक, और जिसका pH 1 आ रहा है वो भी क्या है?
प्रूव कर दिया है हमने, ये प्रूव कर दिया है angle X equal to angle Y।
ज्यादा एसिडिक कौन है? 1 वाला। तो you can say that इधर जाते हो तो बढ़ता है ना, क्यों? कंसेप्ट नहीं समझ में आ रहा है क्या? कुछ लोग गलत बोल रहे हैं।
S dot B, अभी खा जाओगे मार।
pH का वैल्यू अगर कम आ रहा है तो कौन ज्यादा होगा? यहां से नहीं देखते हो आप, H+ ज्यादा होगा, इसका मतलब क्या है? यही बेसिक फॉर्मूला आपको याद रखना है कि pH is inversely proportional to the concentration of hydrogen ions and hydrogen ions are responsible for acidic solution. Okay,
बस ये इसका वो लिखना है, ये रिकॉल एंगल का एटम होता है,
फिर से 5 1 दोनों ही नेचर में कैसे हैं?
Acidic.
ज्यादा एसिडिक कौन है?
pH 1.
करते हैं
हाँ सुनिए, जब जैसे कि मान लीजिए
Y
आपके पास दो लिक्विड रखे हुए हैं फ्लास्क में, दोनों आपने ऐसा टच किया, दोनों लिक्विड आपको गर्म लगते हैं, ये वाला भी ये वाला भी, एक बोल रहा है ये वाला ज्यादा गर्म है, एक बोल रहा है ये वाला ज्यादा गर्म है, तो दोनों में लड़ाई हो जाएगी।
कहीं एक प्रूविंग का
तब आप उसको क्वांटिफाई नहीं करोगे क्या? क्वांटिफाई करोगे ना। तब आपने कौन सा डिवाइस बनाया? थर्मामीटर बनाया कि नहीं? इसमें रखते हो आप, आता है 40.2 डिग्री सेल्सियस या 60.2 डिग्री सेल्सियस, इसमें रखते हो आता है 60। कौन सा ज्यादा गर्म है? ये वाला 60.2 वाला। बल्कि छूने में दोनों कैसे लगेंगे? लगभग लगभग एक जैसे, तो दोनों में लड़ाई भी हो सकती है कि ये वाला ज्यादा गर्म है या ये वाला ज्यादा गर्म है, बहुत कम डिफरेंस है 0.2 का। तो वही चीज है
लीनियर पेयर तो ठीक है, ये लीनियर पेयर तो बना
कि आपको जो है देखना पड़ेगा, ये भी एसिड है, ये भी एसिड है, ये भी एसिड है, कौन सा अच्छा एसिड है, मतलब स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा है जिसका pH कम होगा। क्यों? क्योंकि H+ ion concentration ज्यादा होगा। क्यों भाई? इन्वर्सली प्रोपोर्शनल पता है कि नहीं पता है फिजिक्स में? अगर ये वाला नंबर ज्यादा होगा तो ये क्या आएगा? कम, और ये कम होगा तो ये क्या आएगा? ज्यादा। और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल में कुछ और होता था,
Same.
हाँ, अगर ये बढ़ेगा तो ये भी बढ़ेगा, ये घटेगा तो ये भी घटेगा। बहरहाल Now बताइए मुझे, एक का pH value आ रहा है 9 और एक का pH value आ रहा है 13, कौन स्ट्रॉन्ग बेस है?
13.
हाँ, तो आप क्या बोल सकते, कैसे? pH अगर ज्यादा आ रहा है, pH अगर ज्यादा आ रहा है मतलब 13 आ रहा है, का मतलब H plus ion concentration कम, का मतलब क्या है? OH ज्यादा, इसका मतलब pH कैसा आ रहा है? ज्यादा, ठीक, क्योंकि H कम होगा, H plus कम होगा। तो अब इस चार्ट में you can say that when we are moving from 7 to 14, the concentration of OH minus ion increases and the concentration of H plus ion decreases. When we are moving from 7 to 0, the concentration of H plus ion increases and the concentration of OH minus ion decreases. Then we can also say that this is increasing basic nature and this is increasing acidic nature. Other way round, you can say that this is decreasing acidic nature and this is decreasing basic nature. Okay, तो ये हो गया आपका पूरा pH scale. Okay, now इसमें नोट कर लिया ये, हाँ। अब देखिए इसमें कुछ pH values हमको पता होनी चाहिए, उसको देखिए। जैसे कि ये सॉल्यूशन है आपके पास, ये आपका pH है। ओके, आपकी बुक में दिया हुआ है, इसमें से मैं आपको कुछ बता देता हूं।
एंगल U को ऐड कर
Concentrated HCl,
y is equals to angle x था, हमें पता है।
concentrated hydrochloric acid, strong acid है, pH कितना होना चाहिए?
Y में हम कितना
0 होता है। Next, dilute hydrochloric acid,
ये एंगल x था मेरा इतना, इसमें अगर हम u add कर दें
dilute कर दिया अगर आपने हाइड्रोक्लोरिक एसिड को तो उसका कितना होता है? 1.0, ठीक है। गैस्ट्रिक जूसेस जो होते हैं, जो कि आपके स्टमक में गैस्ट्रिक जूसेस आपने पढ़ा है, डाइजेस्टिव जूसेस, ओके, उनका pH होता है 1.4, लेमन जूस का होता है 2.5, विनेगर का होता है 4.0, टोमेटो जूस का होता है 4.1, coffee 5.0, soft drink 6.0 and milk 6.5। Milk 6.5 pH होता है। तो बताइए मिल्क एसिडिक इन नेचर होता है कि नहीं?
Acidic.
But weak acid है। Okay, next, pure water is neutral. Okay, saliva before meal, after meal.
जब ये 180 करवाना नहीं, ऐसे नहीं, ये मैं कल बताऊंगी कैसे, ये तो दिमाग नहीं कल फ्रेश दिमाग से बताऊंगी तो तुरंत।
सलाइवा बिफोर मील, मतलब जब आपने खाना नहीं खाया होता है, ठीक है, जब आप उसको चबाते नहीं हो तब सलाइवा का पीएच होता है 7.4।
सिर्फ 7 का ही y equals to x कराया, बस उसको बैलेंस करवाओ 180 degree दिखा दो।
Okay, but saliva after meal 5.8।
दोनों इक्वेशन को अगर ऐड करोगे तो 360 आ जाएगा, मतलब वो हो तो गया।
तो बिफोर मील कैसे नेचर का होता होगा? बेसिक बट वीक बेस, और after meal
Acidic.
acid but weak acid, ठीक है। ओके, 5.8, 5 और 6 के बीच में आएगा। उसके बाद ब्लड का होता है 7.4, आपको याद होना चाहिए मेरे ख्याल से, ब्लड का आप नोट कर सकते हैं 7.4, blood is 7.4। Okay, X 7.8, toothpaste 8.0, baking soda solution 8.5, washing soda, ये आपके सिलेबस में है भाई, baking soda solution 8.5, baking soda solution 8.5, washing soda solution 9.0,
ये लीजिए हो गया
washing soda solution 9.0 means कैसे नेचर का होता होगा washing soda?
Basic.
Basic. Okay, milk of magnesia 10.5
Basic.
sir।
and mild base होता है ये। देखिए यहाँ 10.5 तक मैंने एरो किस पे लगाया है? Weak base.
Y हो गया u angle u plus v plus x equals to 180 degree, और ये भी स्ट्रेट लाइन show हो रहा था मेरे पास, नोट कर लीजिए।
Milk of 10.5 means weak base, mild base है, पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। Aqueous solution of MgOH whole twice is known as milk of magnesia. Next is household ammonia, जो घरों में यूज करते हैं, 11.6 है। Dilute sodium hydroxide is 13.0, dilute sodium hydroxide 13.0, but concentrated sodium hydroxide is 14, क्योंकि आपको पता है कॉन्सेंट्रेटेड सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH बहुत अच्छा क्या है? बेस, इसलिए उसका pH कितना आएगा? 14। बहुत अच्छा बेस का मतलब है कि OH माइनस का कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज्यादा होगा और H plus का बहुत कम, क्योंकि H plus का कॉन्सेंट्रेशन बहुत कम है इसीलिए pH उसका कितना आ रहा है? बहुत ज्यादा।
कर लीजिए बेटा थोड़ा
Okay, तो इस तरीके से। तो अगर आपसे फाइनली पूछा जाए कि give an example of the solution whose pH is 0, तो concentrated HCl, and give an example whose pH is 14, तो concentrated sodium hydroxide, and give an example whose pH is 7, तो answer is water, pure water, sorry pure water. Okay, करिए इसको।
तुम्हारे हार्ट में क्या लिखा है टॉपिक?